नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India पर। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। गंगा के प्रति श्रद्धा और विश्वास से भरा कुंभ वर्ष शुरू हो गया है। इस वर्ष देश विदेश से अमृत गंगा में डुबकी लगाने श्रद्धालु हरिद्वार आएंगे। धर्मनगरी नए साल में श्रद्धालुओं के स्वागत के लिए सज संवर रही है। वर्ष का मुख्य आकर्षण शताब्दी का दूसरा पूर्ण कुंभ होगा। कोरोना की वैक्सीन आने के बाद उम्मीद है कि विश्व भर के श्रद्धालु हरिद्वार आएंगे। ग्रहों की चाल के चलते यह कुंभ 12 की बजाय 11 वर्ष में पड़ रहा है। कुंभ मेला काल भी 48 दिन ही है। बृहस्पति और सूर्य के संयोग से बने कुंभ पर कुल 4 शाही स्नान होंगे। इन स्नानों पर 13 अखाड़े लाखों की संख्या में जमात निकालकर स्नान करने के लिए हर की पौड़ी पर आएंगे। पहला shahi snan 11 मार्च shivratri, दूसरा shahi snan 12 अप्रैल सोमवती अमावस्या और तीसरा shahi snan 14 अप्रैल मेष संक्रांति पर पड़ेगा। तीनों स्नान पर सभी 13 अखाड़े स्नान करते हैं, जबकि चौथे shahi snan बैसाख पूर्णिमा के दिन 27 अप्रैल को भी पड़ेगा, लेकिन उस स्नान पर केवल बैरागियों की 3 आड़ियां स्नान करेंगी। यह स्नान सन्यासी अखाड़े नहीं करते। हरिद्वार मेला प्रशासन कुंभ में आने वाले श्रद्धालुओं के पंजीकरण की व्यवस्था लागू करने पर विचार कर रहा है। स्वास्थ्य के तहत पंजीकरण के बाद ही श्रद्धालु मेला क्षेत्र में प्रवेश कर पाएंगे। मेला प्रशासन मौजूदा समय में बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं के पंजीकरण की निगरानी कर रहा है। हालांकि मेला प्रशासन ने साफ कर दिया है कि कुंभ के दौरान ट्रेनों और बसों से आने वाले सभी यात्रियों के लिए थर्मल स्क्रीनिंग अनिवार्य होगी। कोविड महामारी के मद्देनजर कुंभ की व्यवस्थाओं को लेकर मेला सभागार में हुई बैठक, श्रद्धालुओं को निःशुल्क मास्क उपलब्ध कराए जाएंगे, इस पर चर्चा की गई है। अधिकारियों ने बताया कि मास्क पहनने श्रद्धालुओं को ही स्नान की अनुमति दी जाएगी। वहीं दुकानदारों को कोविड-19 प्रोटोकॉल के पालन के विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा। बैठक में अस्थायी अस्पतालों के निर्माण क्षमता, अस्पतालों में बेड उपलब्धता, होटलों व धर्मशालाओं के अधिग्रहण को लेकर भी विचार विमर्श किया गया है। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। जुड़े रहिए Newz World India के साथ। धन्यवाद।